प्रांचल इस रोए नतुनों विलेक रोसना कर इसे सट्वीस्ता उपग रहा उद्खेपन महाकाद को बेहना खंग स्थार वान वेप इंदिया तू अभीजन अर्जोरियो ते उद्खेपन उपग रहा रिसोदी कोया सुब अम्या रलकाख उनाता ब्लाद बेन हिवाब प्रोड़न अर्भबे ए उपग रहा उद्खेपन काच चेह ले जा रहा है यान के उचाहिए एक सो बेंदिया राइक चरण है वरतमान में प्रजुलत है पेलोड फारिक सपरेट फूप गाइडन इनिशियर ते ते शार बैंगलूरू एंटरवेंड इंद्रूंग काइडन स्थाइड बेंदिया इन के विचाहिए एक सो ब्यालेस किलो मीटर अब यह वातावरंट से बाहर जा चुका है इसलिए उश्मा का वच्छ को पिखक कर दिया गया है यान पूरी तरह सामाने निश्पादन करता हुआ अब यहान ख्लोज लूप गाइदन्स के अंतरगत है यानि सेंसर की मदद से वह स्वयम का दिशन धारन कर रहा है बढ़न कर दिश्फ दिश्प्र प्रेंट अच्छ कर दिश्पोर मिनल्ट लएट निट इस पुटन वाद भूरी लुकास हो पस्त। फॉटल बूर कर दिश्बद से कुटवेट लूस्ट पल्स तोटल बूर्ण तोप्र निश्वेट तक्त। यान पूर्णत अपिक्षित्पत को अनुकरन करता हुआ जा रहा है कुछी सेकेंड्स में हम देखेंगे L110 चरण का प्रजुलन समाप्ट हो जाएगा और तपर शायत L110 को यान से प्रिथक कर दिया जाएगा L110 stage thrust cut off and separated C25 ignition commanded C25 ignition confirmed Several pieces of good news for the flight event L110 has completed its operation nominally and separated from the ongoing launch vehicle The C25 cryogenic engine has started its operation एलवन टेन चरंड को सफलता पूर्वग प्रिथक कर दिया गया है और अन्तिम चरंड जो की C25 क्रायोजेनिक इंजिन है उसका सफलता पूर्वग प्रज्वलन शुरू हो चुका है और बड़तमान में वह प्रणुद उत्पन कर यान को दिश्क खशा की और ले जा रहा है यह स्रीरी हरेकोतार सतीस धावन महाकाख केंडर प्राउट खेपन करा उपग्रहर खबोर बाद भी सोई दिखरा स्वावी 37 उपग्रहर उजन पाज़ाजार आठख़ पास्तन दिखर खरबर प्रिहाद एलाएम भी ठ्री रोकेते कुरहेनी वह उपग्रे हो किता अरु तिमध्यामी खकलूत इठव नर्कों जनाईशू अरु एया बलके तिभी परड़ाट ड्रिसो दिखी एसे श्री हरीकोतार प्रा लाइफ टेलिकास्त इस्रोई नोतुन अभिलेक रसदा करी से 37 उपग्रह उद्खेपन महाका को बेहना होंग्स्ठार वान वेब इंडिया तू अभिजानर जर्योते उद्खेपन इउपग्रह उन्नता ब्रद्बेन खेवा प्रदान अबाबे इउपग्रह उद्खेपन करज़ हो स्री हरीकोतार 37 धबन महाका केंडर प्रा उद्खेपन करह हो से उपग्रह किता लॉंस प्याद हुशे SDSC, और्बिट हुशे लो अर्ड, इंजीन हुशे तिनी सरन स्वाट्विस्टा सतेलाइट और या उट्खेपन और कर जो हुशे एके लोगे इस स्वाट्विस्टा सतेलाइट उट्खेपन कुरा हुशे या हुशे एता अभिलेख इस्ट्रोर भबे, LVM M3, 44 मीटार डिखल, और उजण हुशे सहोग त्यालिस तन और इता आसे उपग्रह सक्ट्रीस, जार उजण हमपन रुपे 5,005 किलुक्राम और यार दुर्खो हुशे सारीखो 500 किलुमीटार हरो एनेट होने इए उपग्रह कीता उद्खेपन कुरा हुशे मुद्ध 37 उपग्रह रुजण हुशे 5,005 तन तेखोर हर्बर प्रिहाद LMB3 रोकेते कुरिहनी से इए उपग्रह कीता स्री हरी को तरप्रा या पुन्पतिया खंप्रह स्रामी अपनल करवा पे आग पुरह दो पुन्पादनकर यान को दिश्ट कक्षा की ओर ले जाता है जैसा कि हम देख रहे हैं यान अपिक्षित पत कानुकरन करता हुआ जा रहा है शार, टुवेद्रम, बिंगलूरु गुण गुण प्रांट रहा है ले कि इन के आग दिश्टक्राइग है अर असे टेन्स चरुटी तूटी अर शीजितू अज्टी प्रिवारिकोटा रेंगलूरू ट्रवंडरू ट्रवांडरूब्रम अंटर्टिका चाल जावदर्ब बूर्ट अंटर्टिका अग्जिग अटुमेश्पिक नहीं टूूट अटूप्ट टीजिए उप्रूटी For this particular mission, for about 43 minutes after the injection of the 4th batch of satellites, the rocket goes out of the coverage of ground tracking stations. In the meantime, the data of the inertial navigation system is stored on board and when the next ground station's sublut blurt is starting to acquire the data, the confirmation of separation events and exact time and injection parameters of the separation events are telemetered. वन्वेब समोका यह New Space India Limited के साथ वानिजिक समझावते के अंतरगत यह दूसरा प्रमोचन मिशन है. इस समझावते के तहट 72 उग्रों को निम्नभूक अक्षा में स्थापित किया जाना है, जिसमें से 36 उग्रह LVM3, M2, OneWeb India One Mission के साथ उद्दिश्च अक्षा में स्थापित किये जा चुके हैं. और आज OneWeb India Two Mission में अगले 36 उग्रहों को प्रमोचित किया जा रहा है. यह OneWeb कंपनी के लिए अठारवा प्रमोचन है, इससे पहले कुल 588 उग्रह अन्य प्रमोचन यान से पहले ही भेजे जा चुके हैं. इस मिशन की सफलता के पश्चात OneWeb कंपनी प्रथम निम्नभू कक्षा वाले उग्रहों के नक्षतर के निर्मान पूरा हो जाएगा. और इसके साथ ही OneWeb उच्च गती कम विलंबु वाली वैश्विक संचार से वायं प्रदान करने में शक्षम होगा. इसमें विश्विस्तर पर समुदाय उद्यम सरकारों को जोड़ने का यह सरप्रथम प्रदर्शन कर पाएंगे. ना सरफ उद्यम बलकि छोटे कजबे, गाउं, मुनिसिपलिटी तथा स्कूल जैसे सुविधाएं जो की दुर्गन से दुर्गन स्थानों पर हैं उन्हें जोड़ा जा सकेगा. यह मिशन ना सरफ OneWeb के लिए बलकि भारत के लिए भी एक महतवपून मिल का पत्थर सावित होगा. As we were mentioning earlier, the present mission is the second mission of OneWeb with ISRO in collaboration with NewSpace India Limited. The previous mission with LVM3 M2 was the 14th mission for OneWeb and first with ISRO. The 36th satellite had then been placed in 601 km circular orbit, while for the present mission, the intended orbit is 450 km circular. Correspondingly, the relative velocity requirement at the time of injection is higher compared to the previous mission. The present mission, LVM3 M3 OneWeb India 2, is the 18th launch mission for OneWeb. वरतमान में प्रेटियर रियो स्टेज परफॉर्फॉर्मन्स नार्मल और अंतिम चरन प्रजुलित है और समान्य प्रदर्शन कर रहा है. अब हम उडान से 760 second आगे आ चुके है वरतमान में यान की उचाही 465 km ताथा साफिक्ष्ण गती 5 10.7 km प्रथी सेकेंड है. वरतमान में यान की उचाही 465 km ताथा साफिक्ष्टिक्रत पांच दस्रमलोव 7 km प्रति सेकेंड है. OneWeb is a global communication network powered from space, enabling connectivity for governments, businesses and communities. OneWeb Gen 1 satellite constellation comprises of 648 individual satellites which are placed in low earth orbit. India's Bharti Enterprises serves as a major investor and shareholder in OneWeb. As we told this is OneWeb's 18th launch. It's 3rd this year. यान पूरी तरह पेक्षित पत का अनुकरन करता हुआ और यह दर्शाता है कि इस रो किस गुडवत्ता से, किस विश्वस्नियता से यह तंत्र का विकास कर निर्मान किया जाता है. और इनका निश्वादन पूरी तरह पेक्षित क्रियो स्टेज परफॉर्मान्स नार्मल तरीटीए जिनके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं. यह हमारे देश के अंसंग हिरोज हैं जिनोंने साधारन परिच्शितियों में और साधान काम किये हैं. अब निशाया से लाइभावर. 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 हम आख नौगे। लाइभावर. अब निशाया से लाइभावर. सब्सक्राइब करोड़ लोगों के स्वापिश्टाइब करोड़ लोगों के स्वापिश्टाइब कर देश के आत्मदारो का राइज़ होना आज पुरा विष्वा भारत के सुधर खुदे को रएजिंग इंडिया को मां दे रहा है सद्न मां दे रहा है यह राइजिंग इंडिया एक ऐसी तष्वीर है जिस पर हर हिंदुस्ताइब को गर्व होना पुनावाला फिंकोल प्रolesAct पुनावाला फिंको प्रापर MS